नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जर्मनी के फ्रैंकपर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला हूँ और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं इसका मतलब ये नहीं है कि ये लोग डर पोख है लेकिन जब तक अप भारत में आ फैल नहीं सकता है जैंपर मैं बहुत यंग हूँ हमारी अधी म grande है तो ये शेंग गलती की फैल नहीं सकता ये स्यम गलती जो है दो हफ़ते पहले इतली ने की थी इस्पेन ने की थी और भीलाफें जersonates जम ने की थी क्योंकि इनका कॉण्ट अगर आप और stage 3 में आज ये पहुंच चुके है 19 तारिक के वल चार दिन में यहां के cases जो है 15,000 के आसपस बढ़ चुके है तो प्लीज प्लीज ये गलती आफ मत किजिए हमारे देश में घर पे रही हैं घर से बाहर मत निकलिए क्योंकि यार हमारे देश में अगर ये फैल गया ना तो बहुत बहुत जादा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ये देश जो है ये बहुत अडवांस्ट है इनके पास hospitals और इनका जितना population है उसके comparison में hospitals और वो बहुत जादा है हमारे देश का population है 1.3 billion हमारिया अगर ये फैलना चालू हो गया तो रोकना मुश्किल हो जाएगा और यार ये लोग जो है ना ये इतने social है नहीं ये जादा मिलते गुलते है नहीं फिर भी इनके इतने तेजी से फैल रहा है उसके comparison में अगर हमारा देश देखा जाए हम ल कि यार मैं तो यंग हूँ और मुझे अगर मेरे में आ भी गया तो मेरी immunity अच्छी है और फिर होगा नहीं लेकिन अगर आपके body में है आपको कुछ हो भी नहीं रहा है छे साथ दिन तक आप उसको लेके चल रहे हो लेकिन आप जब घर जाओगे तो आपके घर में जो बु पहुत कठो पहल को ऑगा नहीं कि बुकितु तो में अगर वाली सिचुियोशन आ गई जैसे इटली में तो कर्फज का मतलब आप जानते हो की जो हमारे सेनिक जो बॉर्डर पे है जो अल्रेडी है उनको फिर वहां से उठा के फिर उनको हर जगा से शहर में डिपलॉई करो और फिर अपनी बॉर्डर खाली करो उसके अपने अलग अपने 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 घर पे रहिए अपना खयाल रखिए और सुरक्षित रहिए और जो गलती हमने इस जो गलती इटली स्पेइन फ्रांस जर्मनी इंद शोने की वो प्लीज हमारे भारत में कीजिए अपना खयाल रखिए जाहिन